नमस्कार, आप देख रहे हैं FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ Renu Mathur. TV actor Karan Mehra और Nisha Rawal का केस काफ़ी सुर्खियां बटोर चुका है। जैसे ही Karan Mehra को अरेस्ट किया गया, हर कोई बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री में सन्न रह गया। वजह इसकी ये रही कि Nisha Rawal और Karan Mehra टीवी इंडस्ट्री का वो कपल था जो हमेशा दूसरों को कपल गोल्स दिया करता था। इसके साथ ही Nisha Rawal, जो कि टीवी की जानी मानी एक्ट्रेस हैं, उन्होंने भी अपने पति Karan Mehra पर कई गंभीर आरोप लगाए। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से बाल पकड़कर Karan Mehra ने दीवार में दे मारा, जिसकी वजह से वो जख्मी हो गई। लेकिन इसके उलट Karan Mehra कुछ और ही कहानी बयां कर रहे हैं। Karan Mehra की माने तो उनका कहना है कि Nisha Rawal तलाक के बदले उनसे मोटी रकम की डिमांड कर रही थी, जिसके बाद Karan Mehra अपने माता पिता से बात करने गए और वो पीछे से आ गई और उनके माता पिता के साथ काफ़ी बदतमीजी करने लगी। आपको बता दें, टीवी एक्ट्रेस Nisha Rawal और Karan Mehra पिछले 14 सालों से साथ रह रहे हैं, लेकिन अचानक से जिस तरीके से इन दोनों का मामला खुलकर सामने आया है, इससे साफ पता चल रहा है कि दोनों के बीच में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा था। Nisha Rawal Karan Mehra पर और Karan Mehra Nisha Rawal पर आरोप पे आरोप लगाए जा रहे हैं। लेकिन अगर दूसरी तरफ बात करें डिजाइनर the Rohit Verma के बारे में, तो आपको बता दें कि उन्होंने Nisha Rawal को सपोर्ट किया है। Nisha Rawal के बहुत अच्छे दोस्त हैं Rohit Verma, इसके साथ ही Karan Mehra के भी काफी करीब हैं। जिस वक्त Nisha Rawal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस वक्त भी Rohit Verma उनके साथ ही थे और उनका कहना है कि निशा को वो काफ़ी टाइम से जानते हैं और वो काफ़ी टाइम से नौकरी ढूंढ रही थी। इसके साथ ही उन्होंने Karan Mehra को भी काफ़ी लताड़ लगाई है। इसके साथ ये कहा है कि वो कुछ नहीं है, सिर्फ अपनी Ramchandra वाली इमेज को सुधारने की कोशिश कर रहा है, जबकि Nisha Rawal के साथ काफ़ी टाइम से Karan Mehra काफ़ी बदसलूकी करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि Rohit Verma जाने माने फैशन डिजाइनर हैं। इसके साथ ही Nisha Rawal के बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। बिग बॉस में भी हम उनको साथ में देख चुके हैं। इसके साथ ही Rohit Verma का बयान बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि Nisha Rawal की फैमिली के बहुत ज़्यादा करीब हैं Rohit Verma और उनका कहना है कि निशा बिल्कुल सच बोल रही हैं।